Hello everyone, welcome to my channel chemistry for all. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं फिर आपके बीच में हाजिर हो गया हूं एक नए वीडियो लेकर, ThermODYNAMICS का पार्ट टू। ThermODYNAMICS PART 1 में हम लोग, हम आपको पढ़ा चुके हैं, जिसमें हमने आपको बताया था ThermODYNAMICS होता क्या है, सिस्टम्स क्या होता है, सराउंडिंग क्या होता है, सिस्टम के टाइप पढ़ाया था, और फिर हमने बताया था सिस्टम की प्रॉपर्टी बताया था, और सिस्टम्स किसको बोलते हैं, सराउंडिंग किसको बोलते हैं, बहुत सारी चीज़ मैंने फर्स्ट टॉपिक फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया है। ठीक है, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो हमारी प्रीवियस वीडियो ThermODYNAMICS PART 1 में जाकर देखिए। ये ThermODYNAMICS PART 2 है, जिसमें हम आपको बताएंगे state of system. ठीक है, तो हमारी पूरी वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए, आप लोग को बहुत मज़ा आएगा ThermODYNAMICS सीखने में। ThermODYNAMICS बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है। आप लोग अगर इसको अच्छे से सीखेंगे तो आपको पूरा बहुत अच्छे से मज़ा भी आएगा, पढ़ने के साथ साथ मज़ा भी आएगा। तो देखिए, अब हम लोग क्या पढ़ते हैं, state function. पहले पढ़िए फंक्शन क्या होता है, पहले पढ़िए स्टेट क्या होता है। ठीक है, स्टेट क्या होता है, what is state, state of system क्या होता है। अभी तक हम लोग सिस्टम पढ़ चुके हैं, प्रॉपर्टी पढ़ चुके हैं, लेकिन state of system क्या होता है नहीं समझ में आएगा। तो आप लोग अपने दिमाग में एक टॉयज रखिए, कोई जैसे कार हो गई, खिलौना कोई दिमाग में रखिए। जैसे कोई कार है तो वो जो कार है उसका हम लोग स्टेट कैसे बताएंगे, उसकी स्टेट हम लोग उसकी पोजीशन देखकर बताएंगे, किस पोजीशन पे खड़ी हुई है। फिर उसकी स्टेट हम बताएंगे कितनी स्पीड में चलती है। ठीक है, उसकी स्टेट हम लोग बताएंगे उसकी ओरिएंटेशन, पोजीशन और स्पीड। तो कार की स्टेट किस पर डिपेंड है, उसकी ओरिएंटेशन पर, उसकी पोजीशन पर, उसके स्पीड पर। ठीक है, ऐसे ही जो हमारा सिस्टम है, सिस्टम की स्टेट किस पर डिपेंड होगी, सिस्टम की स्टेट डिपेंड होगी टेम्परेचर पर, प्रेशर पर, वॉल्यूम पर और कंपोजिशन पर। वही देखिए ये लिखा हुआ है, सिस्टम की स्टेट प्रेशर पर, वॉल्यूम पर, टेम्परेचर पर और कंपोजिशन पर डिपेंड होगी। इन चारों चीज़ पर सिस्टम की स्टेट डिपेंड होगी। तो इसी पर बेस सिस्टम कितने तरीके के होते हैं, सिस्टम की स्टेट कितने तरीके की होती है। सिस्टम की स्टेट दो तरीके की होती है, एक होता है हमारा state function, दूसरा होता है हमारा path function. देखिए state function क्या होता है। state function समझने के, समझने के लिए आप लोग अपने, अ, दिमाग में देखिए ये बॉटल, बॉटल है, ये बॉटल को दिमाग में रखिएगा, अभी मैं समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, state function को पहले पढ़ लेते हैं। Variable like pressure, volume, temperature, pressure, volume, temperature are called state function because their value depend only on the state of the system and not how it reach. ठीक है, जैसे कोई चीज़ है, जैसे ये बोतल का पानी है, अब बोतल का पानी अभी यहाँ है, अभी मैंने भर के इसको यहाँ पर कर दिया। सपोज़ करिए बोतल का पानी यहाँ तक के है, ठीक है, बोतल का पानी यहाँ तक के है, फिर मैंने इसमें पानी डाला, तो पानी डालने के बाद बोतल का वॉल्यूम यहाँ तक हो गया। तो देखिए इतना वॉल्यूम बढ़ा। तो ये जो state function होता है ये इस चीज़ पर नहीं डिपेंड करता है कि ये जो इतना पानी डाला है मैंने, इतना पानी ये भ-, भरा हुआ है, वॉल्यूम जो बढ़ा हुआ है, ये पानी किस चीज़ का है। पानी मैंने टंकी का डाला है, पानी मैंने कैसे डाला है, तालाब का डाला है, ये पानी मैंने फ़िल्टर डाला है, नॉन फिल्टर डाला है, ये इस पर डिपेंड नहीं करेगी। हाउ इट रीच, देखिए वही तो लिखा है, क्या लिखा है, Not how it reach, ठीक है, कैसे ये इतना वॉल्यूम बढ़ा हुआ है, मेरा समझाने का तरीका समझिएगा, कैसे ये इतना पानी बढ़ा हुआ है ये इस पर डिपेंड नहीं करेगा। यानी जो इसकी जैसे initial state to final state, ठीक है, बीच में हमारा किस रास्ते से आया उस रास्ते पे हमको नहीं पता, हमको ये चीज़ नहीं होता है, ठीक है। तो state function क्या है, state function यानी इतना पानी भर गया, अब हमको मतलब नहीं है कि ये किस चीज़ का है, ये कैसे भरा हुआ है, ये मैंने फ़िल्टर भरा हुआ है, मैंने बॉयल भरा हुआ है, तो मैंने कैसा पानी भरा इससे मतलब नहीं है। खाली हमारी initial state and final state, initial state and final state पर डिपेंड होता है कौन सा state function, कैसे ये हमारा रीच हुआ है अपनी मैक्सिमम स्टेट पर, इस पर डिपेंड नहीं होता। वही लिखा है, देखिए आप पढ़िए, अब आपको समझ में आएगा। वेरिएबल लाइक प्रेशर वॉल्यूम, अभी मैंने वॉल्यूम का आप लोग को बताया, ठीक है, are called state function because their value depend only on state, खाली स्टेट पर डिपेंड है, यानी initial state to final state of the system and not how it reached, ठीक है, कैसे ये अपनी फाइनल इनिशियल स्टेट से फाइनल स्टेट को गया, कैसे ये गया, इस पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। समझ में आया state function क्या होता है? एक इनिशियल स्टेट होती है, एक फाइनल स्टेट होती है, बट ये कैसे यहाँ तक पहुँचा इस पर हमारा वैल्यू डिपेंड नहीं करता, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, state function. अब आती है दूसरा हम लोग पढ़ते हैं क्या, path function. Path function देखिए क्या होता है, अब इसको पढ़िए पहले। Function that depend on the path take to reach that specific value, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब समझिए, ये पाथ पर डिपेंड होता है, ठीक है, किस पर डिपेंड होता है, पाथ पर। मान लीजिए आपको जाना है फाइव फ्लोर पर, कितने फ्लोर पर, फाइव फ्लोर पर जाना है, एक तरफ लगा हुआ जीना और एक तरफ लगा हुआ है लिफ्ट, ठीक है। तो आप अगर जीने से जाएंगे या फिर लिफ्ट से जाएंगे तो दोनों का पाथ अलग-अलग है, पहुंचना वही है, फिफ्थ फ्लोर पर पहुंचना ही है, जीने से जा रहे हैं या फिर लिफ्ट से जा रहे हैं, तो हमारा दोनों का जो है पाथ है अलग-अलग, लेकिन हम पहुंचेंगे कहाँ, एक ही स्टेट पर। तो वही लिखा है function that depend on the path taken to reach that specific value, यानी हम एक जो हमारी प्राइमरी वैल्यू थी यानी initial value to final value, यानी हमारी फाइव फ्लोर, तो वो किस, किस तरीके से जाना है उस पर डिपेंड करता है, या तो हम चल कर जाएंगे जीने से, ठीक है, या तो हम लिफ्ट से जाएंगे। तो देखिए अब यहाँ पर देखिए ये कितनी, इसका एग्जांपल क्या है, work, work and heat transfer. देखिए वर्क कैसे, जब हम जीने से जाएंगे तो हमारी एनर्जी ज़्यादा लगेगी, जब हम लिफ्ट से जाएंगे तो एनर्जी कम लगेगी, तो वर्क क्या हुआ, एक path function हुआ, ठीक है। ऐसे ही हमारा हीट ट्रांसफ़र, यानी एक हीट ट्रांसफ़र वन है, जैसे कोई एक ऑब्जेक्ट है दूसरे ऑब्जेक्ट है, तो वो कैसे ऑब्जेक्ट से हीट ट्रांसफ़र हो रहा है, तो वो भी हमारा क्या होता है, path function होता है। एक हो गया हमारा वर्क, एक हो गया हमारा हीट ट्रांसफ़र। तो path function समझ में आया और state function समझ में आया। I hope कि आप लोग को समझ में आया होगा। और हमारे चैनल्स को लाइक, हमारे वीडियो को लाइक करिए अगर पसंद आई हो, और चैनल को subscribe करिए। अभी हम और आगे पढ़ते हैं, ठीक है। इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे स्टेट, ठीक है, thermodynamics state function, जो हमारा state function के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, तो धीरे धीरे हम लोग करेंगे। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे internal energy. Internal energy भी एक state function है, ठीक है। तो internal energy क्या होता है, कैसे होता है, चलिए आइए आज हम लोग को अब आज हम आपको बताते हैं, ठीक है।
आइए अब पढ़ते हैं internal energy. तो देखिए internal energy भी हमने क्या बताया था, एक state function है, ठीक है। state function मैंने बताया था, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर ये सब है। और इंटरनल, internal energy हो गया, इंथैल्पी हो गया, इंट्रॉपी हो गया, गिब्स फ्री एनर्जी हो गया, ये सब भी हमारा क्या है, state function. तो चलिए एक एक करके धीरे धीरे हम लोग पढ़ते हैं। तो सबसे पहला है हमारा क्या है, state function, internal energy. तो internal energy होता क्या है, सबसे पहले हमको ये जानना बहुत ज़रूरी है। What is the internal energy. तो internal energy क्या है, टोटल एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं, internal energy, सारी एनर्जी को मिला के। जैसे मान लीजिए मैं एक system हूँ, ठीक है, तो मेरे अंदर बहुत सारी एनर्जी, वाइब्रेशनल, रोटेशनल और बहुत सारी, मतलब सारी एनर्जी, हर एक एटम्स की, हर एक मॉलिक्यूल्स की जो एनर्जी होगी, हम, हम लोग का क्या बॉडी किस चीज़ से मिलकर बनती है, एटम से मिलकर बनती है, एलिमेंट से मिलकर बनती है, ठीक है, तो मैटर से मिलकर बनती है, ठीक है। तो एक एक मतलब जो उसका पॉइंट पॉइंट जो एटम्स है, ठीक है, एक एक एलिमेंट्स, तो उन सब की एनर्जी को काउंट करेंगे तो हमको क्या निकलेगी, टोटल एनर्जी। तो टोटल एनर्जी हम किसी भी system की निकाल नहीं सकते हैं, ठीक है, खाली उसको हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इतना हो सकता है, कैलकुलेट कभी नहीं कर सकते हैं। तो देखिए तो internal energy होता क्या है, the sum of the all energy is called internal energy. जो, जो internal energy हमारी क्या है, सारी सम है, सारी एनर्जी का सम है। दूसरा देखिए क्या है, the absolute value of internal energy can not be determined but we can calculate the change in internal energy. जैसे मैंने बताया कि internal energy हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, मतलब हम लोग उसका सिर्फ चेंज ही बता सकते हैं, ठीक है, internal energy का चेंज बता सकते हैं। अब देखिए internal energy पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकती है, काइनेटिक एनर्जी भी हो सकती है, बॉन्ड एनर्जी भी हो सकती है, एंड सो ऑन। बहुत सारी internal energy, बहुत सारी एनर्जी मिल करके हमको internal energy बनती है। Internal energy को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, ∆U से, ठीक है। अब देखिए internal energy is, is an extensive property. मैंने बताया था इंटेंसिव प्रॉपर्टी और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है। तो internal energy क्या है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी यानी depend on the mass and energy, मैंने बताया हुआ है। तो अगर आपने पार्ट वन वीडियो नहीं देखा है तो वहाँ पर जाकर देखिए। ये क्या होता है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, यानी किस पे डिपेंड होती है, मास और एनर्जी पे डिपेंड होती है। अब जाइए अगला पॉइंट देखते हैं। ये सारा पॉइंट है, अगर एग्जाम में पूछेगा तो आप पॉइंट वाइज करके लिख सकते हैं। देखिए अगला पॉइंट क्या है, internal energy is a, is a state function. ये एक state function है, नॉट path function नहीं है। जैसे अभी मैंने बताया state function क्या होता है और path function क्या होता है, तो ये एक state function है, ठीक है। अगला देखिए क्या है, it is not to possible to calculate internal energy. Internal energy को हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, but it is possible to calculate change in internal energy, ठीक है, उसका चेंज हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, बट हम लोग जो एक्चुअल में रियल internal energy वो कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। अब देखिए क्या होता है, internal energy जो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे जो उसका चेंज होगा। और एक चीज़ और, internal energy क्या होता है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, ठीक है, internal energy टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, ठीक है। और internal energy कैसे हम लोग मतलब पता कर सकते हैं, इस, इस किस पे डिपेंड होती है, एक और state of the State of the system पे डिपेंड होती है, ठीक है। किस पे डिपेंड होती है? State of system, state of system और state of system हो गया, और दूसरा क्या हो गया? Nature of matter, nature of matter किस पे डिपेंड होती है? नेचर ऑफ मैटर पे। तो देखिए नेचर ऑफ मैटर यानी जैसे हमारी जो बॉडी है और वो कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन बहुत सारी चीज़ों से मिलकर बनी होती है ना। तो नेचर ऑफ द मैटर अलग अलग, मतलब जैसे किसी और हर एक चीज़, जैसे कोई भी चीज़ होता है, कोई हमारा ये हो गया, इसमें कुछ अलग कंपोजिशंस होगा, हमारे में कोई अलग अलग कंपोजिशन है, ठीक है। तो अलग अलग कंपोजिशन, इसका कुछ और कंपोजिशन से मिलकर बना। तो जैसे दवा होता है अलग अलग फार्मूलाज होता है, ठीक है। तो नेचर ऑफ द मैटर, ठीक है, उसकी जैसे हमारी पूरी internal energy काउंट नहीं कर सकते, जो हमारी इतनी सारी एनर्जी हो गया ना। और क्या है? State of the system. State of the system क्या होता है? जैसे वही हमारा क्या होता है, वही state function जो मैंने बताया था, पानी लेंगे फिर उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है। तो उसका हम सिर्फ चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी जो उतना चेंज हुआ है वो कैलकुलेट कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते किस रास्ते से चेंज हुआ, ठीक है। तो समझ गए। और हमारा देखिए अगला, अगला मैंने क्या बताया, मैंने बताया है internal energy चेंज कितने तरीके से हो सकती है। Internal energy चेंज तीन तरीके से हो सकती है। कैसे? पहला तरीका क्या है? पहला तरीका है मैटर, ठीक है, मैटर या फिर हम उसमें मैटर डालेंगे कोई भी सिस्टम में, या फिर मैटर को निकालेंगे तो internal energy चेंज होगी, ठीक है। या फिर हम उसको हीट देंगे, तो दूसरा क्या है, या फिर हम उसको हीट देंगे, ठीक है, हीट उसको देंगे या फिर हीट इससे निकालेंगे, तो ये हमारा दूसरा, दूसरा मतलब तरीका हो गया। तीसरा तरीका देखते हैं क्या, तीसरा तरीका ये है, या फिर हम उसका वर्क करेंगे या फिर उससे वर्क हम लेंगे। Work done by system, work done by system और वर्क डन ऑन सिस्टम, ठीक है। ये तीन तरीका हो गया जिससे हम उसकी internal energy चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं। पहला मैटर डाल सकते हैं या फिर निकाल सकते हैं, दूसरा हीट दे सकते हैं या फिर हीट निकाल सकते हैं, तीसरा वर्क कर सकते हैं या फिर वर्क करवा सकते हैं। तो तीन तरीका है internal energy को चेंज करने का। वही देखिए इधर लिखा हुआ है internal energy change by work, internal energy change by heat, ठीक है। तो ये दो तरीका हम लोग पढ़ेंगे, चलिए एक एक करके आपको हम बताते हैं। फिर इसमें आगे आएगा हमारा internal energy चेंज और फिर इसी से हम लोग फर्स्ट लॉ तक के पहुँचेंगे। तो देखिए मैं आपको फर्स्ट लॉ तक के कैसे पहुंचाता हूं, ठीक है। तो ये देख लीजिए क्या है, आपको एक बार और मैं बता दे रहा हूँ। Internal energy क्या होता है, total the sum of the all energy is called internal energy, ठीक है। The absolute value of the internal energy can not be determined but we can calculate change in internal energy, ठीक है। It is an extensive property, it is a state function, ठीक है। और अगला एक और पॉइंट है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। क्या टेम्परेचर डिपेंडेंट है, यहाँ लिख लीजिए टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ठीक है, टेम्परेचर डिपेंडेंट।
टेम्परेचर डिपेंड क्या है, टेम्परेचर, ये टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। और फिर हमारा देख लिया internal energy को कैसे चेंज करके, मतलब उसमें क्या क्या करें जो चेंज हो सकती है internal energy, या फिर हम मैटर डालेंगे या फिर मैटर निकालेंगे, या फिर उस पर वर्क करेंगे, ठीक है, या फिर उसको हीट देंगे या हीट निकालेंगे, वर्क देंगे या वर्क करेंगे। तो तीन तरीका है। तो चलिए मैं आपको एक एक करके सब समझाता हूँ internal energy कैसे चेंज होती है और आपको फर्स्ट लॉ तक के पहुँचाता हूँ। तो हमारे वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए, हमारे वीडियो को लाइक भी करिए, कमेंट भी करिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं internal energy change by work. आइए अब पढ़ते हैं चेंज इन internal energy. तो मैंने बताया internal energy को हम लोग वर्क से भी चेंज कर सकते हैं और हीट से भी चेंज कर सकते हैं। तो देखिए इसको समझने के लिए हमको एडियाबेटिक सिस्टम्स को ध्यान में रखना पड़ेगा। एडियाबेटिक सिस्टम्स क्या होता है, तो चलिए आपको कन्फ्यूज़न होगी एडियाबेटिक सिस्टम क्या होता है और आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है। तो देखिए एडियाबेटिक एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर हम हीट को तो नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी जहाँ पर हीट, हीट जो हमारी ज़ीरो रहेगी, यानी हीट चेंज ज़ीरो रहेगी, बट वहाँ पर हम कुछ ना कुछ वर्क कर सकते हैं। और आइसोलेटेड एक ऐसा सिस्टम है, कौन सा आइसोलेटेड, मान लीजिए ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है, आइसोलेटेड सिस्टम, तो ना तो इस पर हम लोग कुछ एनर्जी, यानी ना तो इस पर हम कुछ हीट कर सकते हैं और ना तो इस पर कुछ वर्क कर सकते हैं। तो यानी इसकी, अ, जो हमारा हीट चेंज भी वो भी ज़ीरो रहेगा और वर्क क्या रहेगा ये भी ज़ीरो रहेगा। तो आइसोलेटेड एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर हमारा दोनों चीज़ आइसोलेटेड, आइसोलेटेड एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर दोनों चीज़ ज़ीरो रहेगी, बट हमारा एडियाबेटिक एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पर हम कुछ वर्क कर सकते हैं बट यहाँ पर हीट ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। तो ठीक है, तो एडियाबेटिक और आइसोलेटेड सिस्टम समझ में आ गया क्या होता है। अब आइए आप लोग एडियाबेटिक सिस्टम ध्यान में रखिएगा। तो देखिए होता क्या है, मान लीजिए ये एडियाबेटिक सिस्टम है, अब इस पर हम कैसे इसकी internal energy को चेंज कर सकते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं। या तो हम उसको, अब जो इसको वर्क को हम लोग जो चेंज करेंगे, यहाँ पर हीट तो चेंज नहीं होगी ना, क्यू तो चेंज नहीं होगा, डब्ल्यू चेंज हो सकता है। तो जो डब्ल्यू चेंज होगा वो कैसे चेंज होगा, ठीक है, एडियाबेटिक सिस्टम है जिस पर हम लोग वर्क कर सकते हैं। और वर्क कैसे चेंज होगा, वर्क दो तरीके से चेंज होगा, एक तो हमारा मैकेनिकल वर्क, दूसरा हमारा इलेक्ट्रिकल वर्क। अब मैकेनिकल वर्क कैसे चेंज होगा, मैकेनिकल वर्क चेंज कैसे होगा, इसको ध्यान में रखिए। देखिए मान लीजिए कोई मैंने रॉड डाल दिया है, ये एक सिस्टम है, ये सिर्फ सिस्टम है और इसके ऊपर मैंने कोई रॉड डाल दिया है। रॉड डाल के मैं पानी को स्टर कर, इसके अंदर वाटर भर दिया, ये सब क्या है, वाटर भरा हुआ है, ठीक है, ये पूरा वाटर भरा हुआ है। तो वाटर में एक रॉड डाल के मैं पानी को ऐसे ऐसे चला रहा हूँ, तो पानी में जो चलेगा उसके अंदर कुछ ना कुछ तो वर्क होगा, है कि नहीं, वर्क होगा, ठीक है। तो वो क्या है, एक मैकेनिकल वर्क है, पानी को मैंने चलाया तो एक मैकेनिकल वर्क हो रहा है। बट वही जगह अगर हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिकल वर्क करेंगे। इलेक्ट्रिकल वर्क कैसे होगा, आपने इमल्जन रॉड देखा है जो पानी में रहता नहीं है, बाल्टी में डाल देते हैं तो पानी गर्म हो जाता है। इमल्जन रॉड जो सर्दी होती है ज़्यादा तो पानी डाल के गर्म करते हैं उसमें। तो मान लीजिए इसके अंदर मैंने एक इमल्जन रॉड, अब ये समझ लीजिए एक इमल्जन रॉड है, क्या है, एक इमल्जन रॉड है। तो जो रॉड होगा तो वो रॉड इस पानी में जाएगा और पानी को गर्म करेगा, तो कुछ ना कुछ तो उस पर वर्क हो रहा है, है कि नहीं। दोनों कंडीशन में कुछ ना कुछ वर्क हो रहा है, पहले कंडीशन में भी कुछ वर्क हो रहा है, इसमें भी कंडीशन में वर्क हो रहा है। तो जो हमारा वर्क है, टोटल वर्क, वो हमारा इलेक्ट्रिकल चाहे चेंज हो चाहे मैकेनिकल चेंज हो, दोनों हमारा सेम रहता है, ठीक है। तो समझ गया। अब ये इसमें क्या होगा, internal energy को कैसे हम लोग लिखते हैं, ∆U। ∆U क्या होगा, वर्क एडियाबेटिक हो रहा है ना, वर्क एडियाबेटिक। तो देखिए वर्क एडियाबेटिक एक तो हमारा निकल कर आ गया, change in internal energy is equal to work in adiabatic. अब एडियाबेटिक, अब इसकी साइन, इसको साइन के इसके कभी कभी निगेटिव होता है कभी पॉजिटिव होता है, तो ये कैसे होता है, ये आप लोग ऐसे ध्यान रखिए। अगर सिस्टम वर्क करेगा तो क्या होगा, वर्क डन बाय सिस्टम। पहला क्या होगा, work, work done by system, work done by system, work done by system क्या हो जाएगा, वर्क अगर सिस्टम क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है, तो निगेटिव साइन आएगा ना, वर्क क्या होगा, निगेटिव होगा। अगर work, work done, work done on system, work done on system, system पर अगर वर्क हो रहा है तो क्या होगा, पॉजिटिव। इसको आप लोग ऐसे समझ लीजिए, मान लीजिए मेरे पास, आ, मेरे पास, मेरे पास में कुछ पैसे हैं, ठीक है, वो पैसे अगर मैं किसी और को दे दे रहा हूँ ना, सिस्टम वर्क कर रहा है, सिस्टम से पैसे निकल रहे हैं, सिस्टम से एनर्जी निकल रहा है, तो वही चीज़ लिखा work done by the system. मेरे पास से पैसे निकल के दूसरे के पास जा रहा है, तो यानी मेरे पास पैसे की कमी हो रही है, दूसरे के पास ज़्यादा हो रहा है, तो क्या हो रहा है, मेरे अंदर निगेटिव, मेरे अंदर कमी आ रही है ना, मेरे पैसा निकल के दूसरे के पास जा रहा है, तो वही सिस्टम वर्क करेगा तो क्या होगा, निगेटिव होगा। बट अगर work done on the system, work done on the system होगा, जैसे कोई हमको दूसरा आदमी कोई हमको पैसा दे रहा है तो मेरे पर्स में पैसा बढ़ रहा है, तो पैसा बढ़ रहा है तो यानी पॉजिटिव, पैसा बढ़ रहा है यानी पॉजिटिव, इंक्रीजिंग हो रहा है ना, तो work done on the system क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो समझ गए, दोनों चीज़, दोनों चीज़ में साइन क्या हो रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा, एडियाबेटिक वर्क। अब आइए पढ़ते हैं क्या, internal energy change by heat, internal energy change by heat, ये साइन को आप लोग दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब आइए क्या पढ़ते हैं, internal energy change by work, change by heat, work तो पढ़ ही चुके हैं। अब इसको समझने के लिए आप ये बोतल, बोतल दिमाग में रखिए, ठीक है, ये बोतल है, तो मान लीजिए मैंने एक बोतल बना दिया है, ये क्या है, बोतल। बोतल का टेम्परेचर, इसके अंदर जो पानी है इसका टेम्परेचर टी वन है, फिर इसको हमने रेफ्रिजरेटर में रख दिया, किसमें, रेफ्रिजरेटर में रख दिया है, रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर टी टू है, तो यहाँ कुछ ना कुछ तो एक्सचेंज होगा ना, ना टेम्परेचर का एक्सचेंज होगा, हीट का एक्सचेंज हो रहा है ना, इससे हीट अगर ये, आ, मतलब ये गर्म है, रेफ्रिजरेटर ठंडा है, तो फिर वो हीट एक्सचेंज होगा, तभी ये ठंडा हो जाएगा, समझ गए। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हीट एक्सचेंज हो रहा है, तो ∆U यानी चेंज इन internal energy किसके बराबर हो जाएगा, हीट एक्सचेंज क्यू के बराबर हो जाएगा, समझ गए, क्यू के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर एडियाबेटिक सिस्टम नहीं है, यहाँ पर तो हम एडियाबेटिक सिस्टम ले रहे हैं, बट यहाँ पर मैंने एक सिस्टम बनाया हुआ है, एक के बॉटल लिया फिर एक उसको रेफ्रिजरेटर में रखा, तो यहाँ पर हीट वर्क मतलब जो हमारा हीट हो रहा है, चेंज हो रहा है ना, टेम्परेचर टी वन से टी टू, ठीक है, तो ये क्यू हो गया, इसको मैंने क्यू लिख दिया टेम्परेचर को यहाँ शो करने के लिए। तो चेंज इन internal energy क्या हो गया, क्यू, क्यू हो गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो गया, change in internal energy W हो गया। अब देखिए दोनों को हम लोग क्या कर देंगे, तो वही चीज़ यहाँ ध्यान दीजिए। अब ये क्यू कब पॉजिटिव होगा, क्यू कब निगेटिव होगा, वही एडियाबेटिक वाला क्या होगा, हीट ट्रांसफ़र। हीट क्यू क्या है, हीट ट्रांसफ़र है ना, हीट ट्रांसफ़र तो है, heat transfer by system, heat transfer by system, और क्या होगा, हीट ट्रांसफ़र ऑन system. अगर हीट ट्रांसफ़र हो रहा है बाय द system तो यानी इसकी हीट, इसकी हीट में कुछ कमी आ रही है, ठीक है। Heat transfer by the system negative आएगा, वही सेम चीज़ है। Heat transfer on the system, transfer को हीट दिया जा रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ इजाफा आएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो साइन कन्वर्सन ध्यान दीजिएगा, जैसे एडियाबेटिक का था वैसे भी हीट ट्रांसफ़र का भी होगा। समझ गए आप लोग? आइए अब बताते हैं आपको अगला चीज़। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, जो हमारा टोटल है, यहाँ से डेल्टा यू वर्क डन हो गया और यहाँ पर वर्क हो गया यानी वर्क एडियाबेटिकली, और डेल्टा यू यहाँ से क्यू हो गया। तो टोटल लिख देते हैं delta U is equal to W plus Q. अरे भाई यही तो हमारा मैथमेटिकल फॉर्म है आप फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का। फर्स्ट लॉ Thermodynamics तक हम लोग पहुँच गए। देखिए क्या है, जो हमारा मैथमेटिकल फॉर्म है फर्स्ट लॉ का, यही तो है, delta U is equal to Q plus W, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करिए। और तो आज हम लोग ने क्या क्या पढ़ा है, आज हम लोग ने पढ़ा है state function, path function. State function क्या होता है, P V T, internal energy, enthalpy, entropy, ठीक है। और हमारा path function वर्क होता है, हीट ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो आज हम लोग ने state function पढ़ा, path function पढ़ा और internal energy क्या होता है, internal energy के बारे में पढ़ा। और हमने पढ़ा internal energy change by heat और change by work. Internal energy को हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, बट internal energy के चेंज को हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चेंज हमने कैसे पढ़ा, change by heat, change by work. फिर उसमें हमारा ये फार्मूला आया delta U is equal to Q plus W. तो ये जो हमारा फार्मूला आया ये फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का फार्मूला आया है। तो इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, अपने आने वाले नेक्स्ट लेक्चर में। उससे पहले हम लोग इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वर्क डन, ठीक है। internal energy पढ़ा, फिर पढ़ेंगे वर्क डन। तो आज के लिए हमारा खाली यहीं तक के टॉपिक था, internal energy, internal energy change by heat, internal energy change by work. तो यहाँ तक के आज का मेरा लेक्चर था। फिर नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे वर्क, वर्क डन पढ़ेंगे, ठीक है। वर्क डन के बाद हम लोग पढ़ेंगे फर्स्ट लॉ पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए internal energy, फिर नेक्स्ट वर्क डन पढ़ेंगे, फिर उसके बाद पढ़ेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics. तो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और हमारे चैनल्स पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करिए, हमारी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ।